हाई फ्रेंड्स मैं निकीता आज मैं आपको बहुत ही प्यारी और सिंपल सी एक डिजाइन बताने वाली हूँ जो सिर्फ दो रोकी है और ये रिब पैटर्न की तरह ही है बस ये रिब में जीगजग पैटर्न है ये उल्टे तरफ से है और ये सीधी तरफ से है काफी स्ट्रे लेंगे और एक फंदा एक्स्ट्रा लेंगे जैसे मैं तीन के मल्टिपल में 21 फंदे में इसे बनाई हूँ और एक फंदा एक्स्ट्रा लेंगे टोटल मैंने 22 फंदों पर इस पैटर्न को बताया है इसलिए आपको जितने भी फंदे लेने हो बस एक फंदे उसमें जो यानि कि पहली सलाई ये सीधी तरफ से होती है, सबसे पहले, पहला फंदा उल्टा बुन लेते हैं, और फंदे को फिर पीछे करके, उल्टी तरफ से देखिएगा, पीछे की ओर से, पहले फंदे को छोड़ कर, दूसरे फंदे में, एक सीधा बुन लेंगे, पीछे की ओर से, और फिर पहले वाले फंदे में, आगे की ओर से, एक सीधा बुन कर, दोनों को एक साथ नीचे उतार लेते हैं फिर फंदे को आगे करके एक उल्टा और फंदे को पीछे करके फिर से दो फंदों में वैसे ही दो सीधा बुनते हैं बस इसी क्रम को पूरी सलाई में दोराएंगे एक उल्टा बुनने के बाद दो सीधा बुनते हैं लेकिन दो सीधा में पहले पीछे के फंदे को पीछे की और से एक सीधा बुनकर फिर आगे की और से पहले वाले फंदे को सीधे बुनकर तोनों को एक साथ उतार कर फंदे को आगे कर लेंगे और एक उल्टा हमेशा फंदे को आगे और पीछे करना है उल्टा बुनते समय फंदे को आगे कर लेते हैं और सीधा बुनते समय फंदे को पीछे कर लेते हैं यह फर्स्ट रोग फूरी कम्प्लीट होने जारी है देखे कितनी सिंपल सी है लेकिन बहुत ही आकर्शक पैटर्न है यह इसे आप कहीं पर भी डाल सकते हैं ब्लाउस के बाजू में डालिए यानि कि ब्लाउस के स्लीज में या बेबी स्वेटर में भी डाल सकती है इसे कार्डिगन्स में डालिए यह उल्टे तरफ से जो मैंने उधर से सीधा बुना था उल्टा बुना था इधर से एक सीधा बुनकर फंदे को आगे कर लेंगे और पहले दूसरे वाले फंदे को एक उल्टा और फिर पहले वाले फंदे को एक उल्टा बुनकर दोनों को एक साथ उतार लेते हैं उल्टी तरफ से देखिए, पहले वाले फंदे को छोड़कर, दूसरे फंदे में एक उल्टा, फिर पहले फंदे में एक उल्टा, फिर फंदे को पीछे करके एक सीधा बुन लेंगे, बस वैसे ही पूरी सलाई में बुनते जाएंगे, मैं पूरी सलाई बना कर दिखा रही हूँ आप ध्यान से इसे देखकर समझ सकते हैं मेरे ब्लॉग शिल्पी गामेंट्स फर भी जरूर एक बार विजिट करें उसमें मैं अपने रिटिन पैटल्स देती रहती हूँ हमेशा आप उसे देखकर और अच्छी तरीके से सीख सकते हैं उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्श यह पूरी सेकेंड रो कम्प्लीट बस इसी दो रो को बार बार रिपीट करना है बिल्कुल आसान और प्यारे सी डिजाइन है बिल्कुल जिग जैग रिब पैटर्न है यह अगर आपको मेरा चैनल पसंद आया हो तो जरूर सब्सक्राइब करें लाइक करें और शेयर भी कर करें और बेल आइकन भी जरूर प्रेस करें धन्यवाद